झारखंड के उन पंद्रह मजदूरों के परिजनों के चेहरों पर चमक लौट आई है। वे खुश हो भी क्यों ना, उनके बच्चे अब टनल से बाहर निकलने जो लगे हैं। सभी के परिवार वाले टनल के बाहर खड़े अपनों का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। खुदाई में लगी टीम टनल के अंदर पहुँच गई है। उत्तराखंड के सिलकियारा डंडाल गाँव टनल में 12 नवंबर से फंसे 41 मजदूरों को बाहर निकालने का काम शुरू हो चुका है। एनडीआरएफ की टीम कुछ देर में 16 दिन से फंसे 41 मजदूरों को टनल से बाहर लाएगी। टनल के अंदर एंबुलेंस के अलावा स्ट्रेचर और गद्दे पहुँचाए गए हैं। यहाँ अस्पताल बना दिया गया है। रेस्क्यू के बाद मजदूरों को यहीं रखा जाएगा। बता दें कि झारखंड के उत्तरकाशी के निर्माणाधीन टनल में फंसे झारखंड के श्रमिकों का हाल जानने के लिए गए परिजनों को हर सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने परिजनों को हर सुविधा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। टनल में फंसे झारखंड के सभी पंद्रह श्रमिक सुरक्षित हैं। इसमें गिरिडीह के दो, खूंटी के तीन, रांची के तीन एवं पश्चिम सिंहभूम के सात श्रमिक फंसे हैं। संबंधित जिला के डीसी लगातार श्रमिकों के परिजनों से बातचीत कर स्थिति का जायजा ले रहे हैं। इसके अलावा प्रवासी नियंत्रण कक्ष के माध्यम से भी अधिकारी टनल में फंसे श्रमिकों के परिजनों से लगातार संपर्क में हैं। मुख्यमंत्री के आदेश पर श्रमिकों के परिवार के सभी सदस्यों के रहने, खाने पीने की व्यवस्था की गई है। श्रमिकों और परिवारों को जैकेट, टोपी और कंबल भी दिए गए हैं। परिजनों के साथ मौके पर पहुँचे झारखंड के अधिकारियों ने यहां सरकार को सूचित किया है कि मजदूरों को टनल से निकालने के बाद 35 किलोमीटर दूर चिन्यालीसौड़ ले जाया जाएगा, जहां 41 बेड का स्पेशल हॉस्पिटल बनाया गया है। अगर किसी मजदूर की हालत खराब हुई तो उन्हें फौरन एयरलिफ्ट कर एम्स ऋषिकेश भेजा जाएगा। फंसे हुए मजदूरों के लिए एसडीआरएफ की टीम गद्दे लेकर टनल के अंदर पहुँच गई है। इससे पहले सिलकियारा साइट से हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग में लगे रैट माइनर्स हादसे के सत्रहवें दिन दोपहर एक बजकर बीस मिनट में खुदाई पूरी कर पाइप से बाहर आ गए। उन्होंने करीब 21 घंटे में 12 मीटर की मैनुअल ड्रिलिंग की। 24 नवंबर को मजदूरों की लोकेशन से महज 12 मीटर पहले ऑगर मशीन टूट गई थी, जिसे रेस्क्यू रोकना पड़ा था। इसके बाद सेना और रैट माइनर्स को बाकी के ड्रिलिंग के लिए बुलाया गया था। मंगलवार सुबह 11 बजे मजदूरों के परिजन के चेहरों पर तब खुशी दिखी जब अफसरों ने उनसे कहा कि उनके कपड़े और बैग तैयार रखिए, जल्द ही अच्छी खबर आने वाली है। अब ये परिजन पलके बिछाए बाहर खड़े हैं कि कब उनके बच्चों की उन्हें झलक दिखे।
IDTV indradhanush.